कि सात्यों जन्ता की ताकत असंभव को संभन बना सकती है याद करिए एक समय था जब देश अनाज के संकर से जूचता था विदेश से खाने के लिए पेट भरने के लिए अनाज लाना पड़ता था देश वासी बिदेश से अनाज कब आये गा उसका इंतजार करते थे कतार में खड़े रहते थे वो दिन थे लेकिन उसी दोर में इसी धरती की संतान लालबाजुल सास्त्री ने जै जवान जै किसान का अभान किया तो पुरे देश के किसानों ने अन्न के भंडार भर दिये अगर हम अमारी उसे आत्रा को उसी रुप्पे देखते तो शायद आज भी उस आंक्णों पर लिखने वाले पेशेवर निराशावादी कभी नहीं निकालते कि हाँ ये देश आत्मनिर भर हो सकता है अगर नकाल आत्रा को निराशावाद्यों की चली होती ही तो हम आज भी अनाज को बाहर से ही मंगा रहे होते हैं कि सांथियों 2000 के चुनाव में एक बड़ा मुद्दा था कि देश में दाल की स्थिति का दाल के दाम अखबार में च्छाय रहते थे पल्सिस का और 2014 में विजय होने के बाद मैंने देश के किसानों को प्रार्षना की थी और मैं भैरान हूं जी मेरे देश के किसानों ने दा अब मेरे मन में एक और वीचार चल रहा है और जब आक आश्यू पवित्र धर्ती पर आयो मां गंगा के तर्पर खड़ा हूं कि तो मैं जुरूर आज किसानों से बात कह रहा हूं हम जो खाद्य तेल खाना बनाने में जो तेल का इस्तमाल होता है आज उसको लेकर भी यही बात है आखिर क्यों हमारा देश खाने वाला तेल बाहर से क्यों लाए मैं जानता हूं अगर देश का किसान ठान ले अपनी जबीन के दस्वे हिस्षे को भी तिलहन के लिए समर्पित कर दें तो तेल आयात में बहुत बड़ा फर्क आ जाएगा भावी और भहनों देश बड़े संकल्प और बड़े लक्षों की प्राप्ति सही आगे बढ़ता है इच्छा शक्ति चाहिए कि जो ठान लिया वो ठान लिया फिर उस लक्ष की प्राप्ति के लिए खुद को समर्पित कर देना होता है सोच किये अंग्रेज भी एक समय कहते थे जब देश आजाद होने की का दिन की चर्चा तल रही थी तो वो यहीं सोच करके सपने देख करके गए तो बड़े खुश से कि जैसे ही हम जाएंगे यह देश टुकड़ों टुकड़ों में विखर जाएगा राजे रजवाड़े सब मैदान में आजाएंगे यह देश बचेगा ही नहीं यहीं सोच करके गए थे लेकिन एक सर्दार भॉल्ला भाई पटेल ने ठान लिया कि देश की रियासतों को साथ लाना है एक भारत स्रेश भारत बनाना है तो इस संकल को पूरा करकर ही रुखे थे कि मैंने अपनी आँखों से देखा है 2001 में कच के अंदर जेब भयंकर भूकम पाया था इस सता पिजली सता दिखा सबसे बड़ा भूकम था लोग कहते थे बस खतम अब यह खड़ा नहीं हो सकता है आठ वो खड़ाई हूँ ऐसा नहीं दोड़ रहा है हिंदिस्तान के सबसे तेज गती से दोड़ने वाले जीलों में उसने अपना नाम दर्ज करा लोग ने करके दिखाए पांचे साल पहले जब उतराखन में तबाही आई थी तो क्या स्थिती तो कहां जाता था कि के दानास में अब यात्री रहीं आपाएंगे लिकर अब देखिए पहले से कहीं ज कि देश ने 62 की लड़ाई और 65 की लड़ाई में हमारा देश का नागरी कि जितना खुद को प्यार करता है उतना ही गोल को प्यार करता है सोने को प्यार करता है सोना तो घर में होना ही चाहिए यह हमारी सोच है लेकिन जम 62 की लड़ाई हुई 65 की लड़ाई हुई इसी देश वासियों ने अपने गहने अपना सोना मां भारती के चरणों में डाल दिया था तो पिछले पांत साल में भी जन भागीदारी की तांकत देश दे देखी है चाहिए स्वच्छ भारत अभ्यान हो गैस सब्सीडी छोड़ने की बात हो या फिर सीनियर सिटिजन ज्वारा रेलिवे में कंसेशन का त्यान यह जन भागीदारी के उदानण है ऐसे ही देश बनता ह है एसे ही देश बन रहा है सात्यों चाहे एक हजार दिन में देश के हर गाउं तक बिजली पहुंचाने का संकल्प हो सवभा के योजना के तहई बिजली कनेक्शन देना हो स्वच भारत मिशन के तहई सवचालयक और निर्मान हो जंदन योजना के तहई गरीबों के बैंक औरकाउन खोड़ना हो हमारी सरकार के पहचान संकल्प से सिद्धी की रही है कि पिछले पांच वर्षों में डेट करोर से जादा गरीबों को हमारी सरकार ने पक्के घर दिये है अगर पहले की सरकारों वाली है और उस समय वाली रफ्तार होते रहती तो शायद एक दो पीड़ी और इंतिजार करने के बाद भी घर मिलता के नहीं मिलता वह काम हमने पांच शे था पांच साल के भीते भुतर किया है लेकिन हमने दिखाया कि तेज गती से काम कैसे किया जाता है अब सरकार दोहजार बाइस तक जब आज आज़ादी के पच्चतर साल मनाएं देंगे हर गरीब को घर देने के दिशा में आगे बढ़ रही है उसी प्रकार थे रसोई गैस कि जितने गैस कनेक्शन के दोहजार चाहुदा से पहले 60-70 सालों में देश में दिये गए थे उससे जाना गैस कनेक्शन हमने सिर्फ 5 साल में दे करके दिखा दिया है जब संकल पर लेकर उसके लिए पूरी मांदेरी से प्रयास किया जाता है तो संकल पर सिद्ध भी होते हैं कुछ साल पहले क्या किसी व्यक्ति ने सोचा था कि Ease of doing business की ranking में भारत का जो 122 साम था वो 77 हो जाएगा इसी तरह foreign direct investment को लेकर भी हमने लक्षों को प्राप्त करके दिखाया